नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ नौ, आंधी से टकराए हम। आंधी से टकराए हम का अर्थ है कि हम मुसीबतों का सामना करें। जब हमारे ऊपर मुसीबत आए तो हम घबराएँ नहीं, उनसे डटकर मुकाबला करें। यहाँ देखिए दिया हुआ है मुख्य लाइन में कि जीवन की चुनौती का सामना प्रत्येक को करना ही पड़ता है, भले ही वह चाहे या ना चाहे। हमारे जीवन में अगर कोई चुनौती आती है, परेशानी, मुसीबत आती है तो हमें सामना करना ही पड़ता है। अगर हमारे मन में है कि हम सामना करें या ना करें, लेकिन अगर वो हमारे सामने आ जाए कोई भी परेशानी, मुसीबत तो हमें उसका सामना करना पड़ता है और वो जो डर के भाग जाते हैं, वो कायर कहलाते हैं। यहाँ आप देखिए कि राष्ट्रध्वज को लिए हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्म के बच्चे खुशी खुशी आगे की ओर बढ़ रहे हैं, अपनी चुनौती का सामना करने के लिए वे तैयार हैं। ठीक है तो आगे हम पढ़ते हैं कि हाँ आंधी से टकराएँ हम। तो जीवन का संघर्ष हमें हर पल चुनौती देता है और हमें अनेक संकटों से जूझना ही पड़ता है। इस कविता में कामना की गई है कि हमें संकटों का सामना करने की शक्ति मिले। आइए पढ़ना शुरू करें। पथ पर बढ़ते जाएँ हम, काम देश के आए हम, आपस में हम लड़े नहीं, गलत बात पर अड़े नहीं, वैर भाव हो जहाँ कहीं प्यार लुटाएँ रोज वहीं, फूलों से मुस्काएँ हम, गीत मज़े से गाएँ हम। कवि यहाँ क्या कहना चाहते हैं कि आंधी से हम टकराएँ, अर्थात मुसीबतों का सामना डट कर करें, उनसे संकटों से भागे नहीं। भगवान हमें इतनी शक्ति दे कि हम उन्हें उन संकटों का सामना आसानी से कर पाएँ। आइए कविता पढ़ें। पथ पर बढ़ते जाएँ हम। पथ का अर्थ होता है रास्ता। काम देश की आए हम, आपस में हम लड़े नहीं, गलत बात पर अड़े नहीं। अड़े मतलब दृढ़ निश्चय कर लेना वहीं पे। तो हम क्या करें? कभी कहते हैं कि हम पथ पर, अपने राह पर हम निरंतर आगे बढ़ते जाएँ। हमें अपने रास्ते पर निरंतर आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, आगे बढ़ते रहना चाहिए। काम देश के आए हम हम कुछ ऐसा काम करें कि वह देश के हित में हो। आपस में हम लड़े नहीं, हमें आपस में प्यार से रहना चाहिए। यहाँ आप चित्र में देख पा रहे होंगे कि हर जाति धर्म के लोग आपस में किस प्रकार प्यार से गले मिल रहे हैं। तो हमें आपस में झगड़ा नहीं करना चाहिए। जाति पाति को लेकर, धर्म को लेकर, पैसे को लेकर, इन सभी चीज़ों को लेकर हमें आपस में झगड़ा नहीं करना चाहिए।
गलत बात पर अड़े नहीं और हमें गलत बात पर कोई ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। अगर आपने कोई गलत बात बोल दी है तो उसके लिए अड़े नहीं रहना चाहिए। अगर जिस समय आपको गलती का एहसास होता है, उसी समय आप तुरंत अपनी गलती मान लें और दूसरों से क्षमा मांग लें। तो कवि का कहना है कि हमें जीवन पथ पर आगे बढ़ते रहना चाहिए। हमें कुछ ऐसा काम करना चाहिए कि देश के हित में हो। आपस में हमें लड़ना झगड़ना नहीं चाहिए और गलत बात के लिए हमें अड़े नहीं रहना चाहिए, हमें अडिग नहीं रहना चाहिए। अपनी गलती को स्वीकार कर गलती के लिए क्षमा मांग लेना चाहिए। इस बात, इस पाठ में या इस कविता जो काव्यांश है इसमें आप देख रहे होंगे तुक अंत शब्दावली का प्रयोग किया गया है। तुक अंत तुक अंत में जिसका तुक मिले, जैसे हम हम, लड़े नहीं, अड़े नहीं, जाएँ हम, आए हम, ये सब क्या है? तुकांत शब्दावली का प्रयोग है। शुद्ध हिंदी का प्रयोग किया गया है, सरल हिंदी का प्रयोग किया गया है। बड़ी ही प्रवाहमयी है। आगे हम पढ़ते हैं, वैर भाव हो जहाँ कहीं, प्यार लुटाएँ रोज वहीं, फूलों से मुस्काएँ हम, गीत मज़े से गाएँ हम। वैर भाव, वैर का मतलब होता है दुश्मनी, ठीक है। और क्या कवि कहते हैं यहाँ हमें सबसे प्यार से रहने को कहते हैं। वैर भाव हो जहाँ कहीं, जहाँ भी कहीं दुश्मनी हो वहाँ हमें प्यार लुटाएँ रोज वहीं, हमें वहाँ प्यार से उस बात को समझाकर उस दुश्मनी को ख़त्म करना चाहिए। फूलों से मुस्काएँ हम, गीत मज़े से गाए हैं, गाएँ हम। आपने देखा होगा कि जब फूल बाग में खिले होते हैं किस तरह लगते हैं कि वह हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। वैसे हमें भी हमेशा हंसते मुस्कुराते रहना चाहिए, लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। गीत मज़े से गाएँ हम, हमें प्यार का गीत गाते रहना चाहिए। एक दूसरे में प्यार, प्रेम, स्नेह बांटना चाहिए। एक दूसरे की दुश्मनी को भूलकर हमें प्यार से रहना चाहिए। इसमें भी तुकांत शब्दावली का प्रयोग किया गया है, शुद्ध सरल हिंदी का प्रयोग किया गया है। आगे का भाग भाग हम अगले भाग में पढ़ेंगे।